Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. तो आज है अठारह सितंबर और आज के इस सेशन में अठारह सितंबर से संबंधित Current Affairs डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है, तो एक बार आप सभी क्लास को शेयर कर देंगे। सबसे पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको करना है कमेंट्स बॉक्स में। अखिल भारतीय टेनिस संघ ने देश के स्टार खिलाड़ी रोहन बोपन्ना को सम्मानित किया है। रोहन बोपन्ना का संबंध किस खेल से है? कबड्डी, टेनिस, खो खो या फिर क्रिकेट? इस सवाल का जो आंसर है वो आपको क्लास के लास्ट में मिल जाएगा और जिनको आंसर पता है उनको लिखना है कमेंट्स बॉक्स में। तो सेशन को स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास का पहला सवाल, दो हज़ार छब्बीस में कौन सा देश जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेज़बानी करेगा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। दो हज़ार छब्बीस में जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन होगा ये अमेरिका में होगा, यानी कि इसकी जो मेज़बानी है वो अमेरिका के द्वारा की जाएगी। सम्मेलन कहाँ पर होगा? तो अमेरिका की जो कैपिटल है वॉशिंगटन डी सी, यहीं पर यह सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। आप सभी जानते हैं कि अब ये जी ट्वेंटी की जगह जी ट्वेंटी वन बन चुका है क्योंकि अफ्रीकी संघ इसमें शामिल हुआ है। आप सभी को ज्ञात होगा कि हाल ही में राष्ट्र अध्यक्षों की जो जी ट्वेंटी की बैठक है कहाँ पर हुई? नई दिल्ली में संपन्न हुई, भारत की अध्यक्षता में। और इसी बैठक के दौरान अफ्रीकी संघ को नए सदस्य के रूप में चुना गया। तो अब डिस्कस कर लेते हैं जी ट्वेंटी के बारे में। देखिए, उन्नीस देश और यूरोपीय संघ का ये एक अनौपचारिक समूह है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई थी, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड, जी ट्वेंटी का कोई भी स्थायी मुख्यालय या सचिवालय नहीं है। मैप में भी आप सभी देखेंगे ये सभी जो कलरफुल कंट्री आपको दिखाई दे रहे हैं ये सभी जी ट्वेंटी के सदस्य देश हैं। एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं तो इसमें शामिल है Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, European Union, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, कोरिया गणराज्य, टर्की, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका इसमें शामिल है। भारत ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस देश को सौंपी है? तो I hope आप सभी को याद होगा, ब्राज़ील को सौंपी गई है। किसे सौंपी है? ब्राज़ील को सौंपी गई है भारत के द्वारा। अफ्रीकी संघ की चर्चा कर लेते हैं क्योंकि यहाँ से आगामी परीक्षा में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यह एक महाद्वीपीय संघ है, पचपन देश इसमें शामिल हैं जो कि आपको याद रखना है। इसका जो उद्देश्य है वो अपने सदस्य देशों को व्यक्तिगत और सामूहिक रूप से मजबूत करना है। दो हज़ार दो में अफ्रीकी एकता संगठन का जो उत्तराधिकारी है इसे लॉन्च किया गया था उत्तराधिकारी के रूप में। किसके उत्तराधिकारी के रूप में? तो अफ्रीकी एकता संगठन के उत्तराधिकारी के रूप में इसकी लॉन्चिंग होती है। इसका जो मुख्यालय है वो अदिस अबाबा यानी कि इथियोपिया की कैपिटल में स्थित है।
अमेरिका की अगर बात की जाए तो ये है मैप में अमेरिका, जिसकी राजधानी है वॉशिंगटन डी सी और दो हज़ार छब्बीस में यहीं पर होगा जी ट्वेंटी सम्मेलन। अमेरिका के जो वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं इनका नाम है जो बाइडन। वाइस प्रेसिडेंट कौन है तो कमला हैरिस है और अमेरिका की करेंसी को कहते हैं अमेरिकी डॉलर। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस क्लास की जो पी डी एफ है वो बाद में आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर ईजिली मिल जाएगी। अगला सवाल है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी ने राज्य में मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना की शुरुआत की है? तो नवीन पटनायक जी ये वर्तमान में उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं, जिनके द्वारा इस योजना की शुरुआत की गई है। देखिए, ये जो योजना है ये पोषण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से संबंधित है। इसका प्राथमिक उद्देश्य उड़ीसा में माताओं, किशोर लड़कियों और बच्चों के पोषण संबंधी जरूरतों को पूरा करना है, जिसकी शुरुआत उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। उड़ीसा की बात कर लेते हैं तो मैप में आप सभी लोकेशन देख लीजिए। देखिए, ये है उड़ीसा। उड़ीसा की जो सीमा है वो पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश से लगती है। उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर, जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और उड़ीसा के जो वर्तमान में राज्यपाल हैं इनका नाम है गणेशी लाल। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी हैं। राज्यसभा दस सीटें हैं, लोकसभा की यहाँ पर इक्कीस सीटें हैं। आप मुझे बताइए विधानसभा की कुल सीटें कितनी हैं उड़ीसा में? क्रिप्टो को जमीनी स्तर पर अपनाने में भारत एक सौ चौवन देशों में किस स्थान पर रहा है? तो फ्रेंड्स, भारत रहा है पहले स्थान पर। कौन से स्थान पर? पहले स्थान पर। चैनालिसिस के दो हज़ार तेईस ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स से पता चला है कि चुनौतीपूर्ण नियामक स्थितियों के सामने उल्लेखनीय लचीलापन प्रदर्शित करते हुए भारत ने जमीनी स्तर पर क्रिप्टो अपनाने में एक सौ चौवन देशों के बीच शीर्ष रैंक हासिल की है। तो भारत इसमें पहले स्थान पर रहा है इस इंडेक्स में। तो आप याद रखेंगे, पूछा जा सकता है। अब डिस्कस कर लेते हैं क्रिप्टो करेंसी से संबंधित बेसिक इन्फॉर्मेशन, क्विक रिवीजन करेंगे। यह एक डिजिटल परिसंपत्ति है जो विनिमय के एक माध्यम के रूप में काम करती है। पहली क्रिप्टो करेंसी कौन सी है? बिटकॉइन है। क्रिप्टो करेंसी की जो शुरुआत है ये दो हज़ार नौ में सातोशी नाकामोतो द्वारा की गई थी। किस देश के किस देश ने भुगतान के लिए क्रिप्टो करेंसी को मान्यता देने और विनियमित करने का निर्णय लिया? तो क्यूबा ने लिया। अब आपको बताना है कमेंट्स बॉक्स में कि क्यूबा की राजधानी क्या है, ये आप कमेंट्स बॉक्स में लिखेंगे।
बिटकॉइन को राष्ट्रीय मुद्रा के रूप में अपनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है? तो अल सल्वाडोर है। बिटकॉइन के संस्थापक सातोशी नाकामोटो की जो प्रतिमा है कहाँ पर लगाई गई है? हंगरी में। भारत में क्रिप्टो करेंसी पर नज़र रखने के लिए देश का पहला क्रिप्टो इंडेक्स जिसका नाम है आई सी फिफ्टी, इसे किसने लॉन्च किया था? तो इसे क्रिप्टो वायर के द्वारा लॉन्च किया गया था। दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन के चेयरमैन कौन बने हैं? तो ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन के चेयरमैन बन गए हैं Srinivasan K Swamy. Right answer option A, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोजेक्ट चीता के एक साल पूरा होने के उपलक्ष्य में किस राष्ट्रीय उद्यान में कार्यक्रम आयोजित किया गया? तो फ्रेंड्स ये कार्यक्रम हुआ कूनो नेशनल पार्क में। कूनो नेशनल पार्क कहाँ पर आता है? तो ये श्योपुर मध्य प्रदेश में स्थित है। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। और कूनो नदी इस नेशनल पार्क से होकर बहती है, ये भी आपको याद रखना है। नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका से जो चीते लाए गए वो कहाँ पर छोड़े गए? कूनो नेशनल पार्क में। नामीबिया से आप सभी जानते हैं आठ अफ्रीकी चीते लाए गए थे और दक्षिण अफ्रीका से बारह अफ्रीकी चीते लाए गए थे, जो कि कहाँ पर छोड़े गए? तो कूनो नेशनल पार्क में। ये हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और साथ ही में आप याद रखेंगे कहाँ पर है, तो ये मध्य प्रदेश में आता है। मैप में भी आप सभी लोकेशन देख लेंगे। देखिए ये है श्योपुर और यहीं पर आपको देखने को मिलेगा पालपुर कूनो नेशनल पार्क। इसके अलावा मध्य प्रदेश के कुछ महत्वपूर्ण नेशनल पार्क हैं, जैसे पन्ना नेशनल पार्क, संजय गांधी जो नेशनल पार्क है ये भी आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिल जाएगा। डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान, Satpura national park, Van Vihar national park, Omkareshwar राष्ट्रीय उद्यान, पेंच जिसे हम इंदिरा गांधी प्रदर्शनी, इंदिरा प्रदर्शनी के नाम से भी जानते हैं, और ये भी कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में है। कान्हा किस लिए देखने को मिल जाएगा? बांधवगढ़ नेशनल पार्क और गुगवा जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान। देखिए पेंच जो नेशनल पार्क है ना, इसका कुछ एरिया महाराष्ट्र में भी आता है। ये है मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश के जस्ट नीचे यहाँ पर आपको देखने को मिलता है महाराष्ट्र, तो इसका कुछ क्षेत्र जो है वो महाराष्ट्र में भी आता है। बालीपारा चार द्वार तवांग रोड पर पाँच सौ मीटर लंबी नेचुपू सुरंग का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो फ्रेंड्स ये जो नेचुपू सुरंग है ना, ये अरुणाचल प्रदेश में बनाई गई है, जिसका उद्घाटन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा किया गया है। कहाँ पर किया गया है? याद रखेंगे अरुणाचल प्रदेश में। क्वेश्चन इस प्रकार से भी बन सकता है कि नेचुपू सुरंग का निर्माण कहाँ किया गया है या किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में बनी है यह सुरंग, तो आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में। उद्घाटन याद रखेंगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया है।
अरुणाचल प्रदेश की लोकेशन आप सभी देखेंगे मैप में, ये है अरुणाचल प्रदेश। देखिए इसके जस्ट ऊपर है चाइना। अरुणाचल प्रदेश की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है ना वो चाइना और भूटान से लगती है, ये आपको याद रखना है। इसी के साथ यहाँ पर म्यांमार के साथ भी इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है। किसकी? अरुणाचल प्रदेश की। कुछ महत्वपूर्ण सुरंग हैं जिनके बारे में रिवीजन कर लेते हैं एक बार। हिमाचल प्रदेश के कुल्लू के मनाली और लाहौल स्पीति को जोड़ने वाली टनल का क्या नाम है? अटल टनल। अटल टनल किस हिमालय श्रेणी में स्थित है? पीर पंजाल श्रेणी में। अटल टनल किस राज्य में है? तो यह हिमाचल प्रदेश में आती है। अटल जो सुरंग है ये किन दो स्थानों को आपस में जोड़ती है? तो लेह को मनाली से जोड़ती है। चेनानी नसरी जो सुरंग है इसका नाम बदलकर क्या हो गया है? श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग। पीर पांचाल सुरंग ये जम्मू कश्मीर में है। नाथूबारी जो सुरंग है ये महाराष्ट्र में है। घाट की घोनी सुरंग कहाँ पर है? तो ये राजस्थान राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टाटा स्टील किस देश में निवेश करेगी? तो टाटा स्टील निवेश करेगी कहाँ पर? ब्रिटेन में। याद रखेंगे कहाँ पर? ब्रिटेन में। देखिए टाटा स्टील और ब्रिटेन सरकार ने पोर्ट टेल बोट साइट पर एक पॉइंट दो पाँच अरब यूरो की लागत से अत्याधुनिक electric arc furnace steel making पर करार किया है। तो किसके साथ किया है? ब्रिटेन गवर्नमेंट के साथ किया है। ब्रिटेन के वर्तमान में पी एम कौन है? तो ऋषि सुनक हैं। आप सभी को ज्ञात होगा, जी ट्वेंटी में भी आए थे ये। अगला सवाल है कि एनफोर्समेंट जो डायरेक्टोरेट के डायरेक्टर के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? ये जो नियुक्ति है ये आपको याद रखनी है। ई डी के डायरेक्टर के बारे में ये पूछ रहा है, तो इनका नाम है राहुल नबीन, जो कि ई डी के डायरेक्टर के रूप में इन्होंने पदभार ग्रहण कर लिया है। ई डी आप सभी जानते हैं ये काफ़ी सुर्खियों में रहती है। ई डी की जो स्थापना है वो एक मई उन्नीस सौ छप्पन में होती है और ई डी का जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में आता है। तो तीनों पॉइंट याद रखने हैं। डायरेक्टर कौन बन गए हैं? राहुल नबीन। स्थापना कब हुई थी? एक मई उन्नीस सौ छप्पन। मुख्यालय कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में है। अब आप मुझे बताएंगे कमेंट्स करके, कमेंट्स में आपको लिखना है कि नई दिल्ली में और किस किस के हेडक्वार्टर स्थित हैं। जितने भी मुख्यालय दिल्ली में है ना वो सभी आप कमेंट्स में लिख देंगे। अगला सवाल, आर बी आई ने कितनी सहकारी बैंकों पर मौद्रिक जुर्माना लगाया है? तो आर बी आई ने लगा दिया है चार बैंकों पर। चार सहकारी बैंकें हैं जिन पर आर बी आई ने मौद्रिक जुर्माना लगाया है। तो फ्रेंड्स इनमें शामिल है बारामती सहकारी बैंक जिस पर दो लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया, बेचराजी नागरिक जो सहकारी बैंक है इस पर भी दो लाख का जुर्माना आर बी आई ने लगाया है। और इसके अलावा वाडोडिया अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है जिस पाँच लाख रुपए का जुर्माना आर बी आई ने लगाया है। वीर जो बीरमगाम मार्केटाइल कोऑपरेटिव बैंक है इस पर भी पाँच लाख रुपए का जुर्माना है जो कि आर बी आई के द्वारा लगाया गया है। अगला सवाल है कि किसे लंदन में अंतर्राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो लंदन में जो अंतर्राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार है ना, ये मंगू भाई पटेल जी को दिया गया है। किसे दिया गया है? मंगू भाई जी पटेल को दिया गया है। क्लास की शुरुआत में जो सवाल मैंने आपसे पूछा था कि अखिल भारतीय टेनिस संघ ने देश के स्टार खिलाड़ी रोहन बोपन्ना को सम्मानित किया है। रोहन बोपन्ना किस खेल से संबंध रखते हैं? तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है ना वो इसी क्वेश्चन में छिपा हुआ था, टेनिस से ही संबंधित है। राइट आंसर ऑप्शन बी, याद रखेंगे, इन्हें सम्मानित किया गया है हाल ही में। अब डिस्कस कर लेते हैं top ten static G K question. भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान अगर आपसे पूछा जाए कहाँ पर है, तो ये करनाल में है, करनाल यानी कि हरियाणा। राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? तो ये कटक उड़ीसा में है। केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान अगर आपसे पूछ ले तो नागपुर में है। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ये लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। केंद्रीय आलू अनुसंधान कहाँ पर है? शिमला में। ये बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, याद रखेंगे। क्वेश्चन पूछ लेता है कि केंद्रीय जो आलू अनुसंधान संस्थान है ये कहाँ पर स्थित है। राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये इंदौर में आता है। भारतीय कृषि सांख्यिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो भारतीय कृषि जो सांख्यिकी अनुसंधान संस्थान है ये नई दिल्ली में स्थित है। भारत का मानक समय ग्रीनविच समय जी एम टी से कितने आगे है? तो याद रखेंगे पाँच घंटा तीस मिनट आगे है। सूर्य में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो हाइड्रोजन मिलता है। पवित्र भूमि के नाम से किसे जानते हैं? तो फिलिस्तीन को जानते हैं पर पवित्र भूमि के नाम से। अब आप सभी के लिए कुछ सवाल हैं जिनके आंसर आपको करने हैं कमेंट्स बॉक्स में। तो पहला सवाल है कि दुनिया के किस शहर ने खुद को दिवालिया घोषित किया है? कीव, कोलंबो, बर्मिंघम या फिर रोम। अगला सवाल, किस राज्य की रायगढ़ा शॉल को जी I tag मिला है? महाराष्ट्र, राजस्थान, उड़ीसा, असम।
सूर्य से दूरी के क्रम में निम्नलिखित में से कौन से ग्रह मंगल और अरुण ग्रह के बीच में स्थित हैं? पृथ्वी और बृहस्पति, बृहस्पति और शनि, शनि और पृथ्वी, शनि और वरुण। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक शहर में किस एक समूह में चारों देश जी ट्वेंटी के सदस्य हैं? अर्जेंटीना, मैक्सिको, दक्षिण अफ्रीका या फिर तुर्की। इसका नया नया नाम क्या कर दिया गया है? तुर्की। ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, मलेशिया और न्यूजीलैंड, ब्राज़ील, ईरान, सऊदी अरब और वियतनाम, इंडोनेशिया, जापान, सिंगापुर और दक्षिण कोरिया। तो इसमें से कौन से ऐसे समूह हैं, इस ऐसे देश हैं जो कि जी ट्वेंटी के सदस्य हैं? वो आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में करना है। देखिए जी ट्वेंटी के जितने भी सदस्य देश हैं ना, वैसे तो हम बार बार क्लास में रिवीजन करते ही रहते हैं तो ईजिली आप सभी को याद हो जाएंगे, क्वेश्चन गलत नहीं होगा, क्योंकि वो आपसे पूछ सकता है डिटेल में जाके, क्योंकि भारत ने अध्यक्षता की है तो क्वेश्चन बन सकता है। जैसे चार देश आपको दे देगा और पूछेगा कि इसमें से कौन सा जी ट्वेंटी का सदस्य देश नहीं है, तो आप याद रखेंगे ये जितने भी जी ट्वेंटी के सदस्य देश हैं ना, ये हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और अफ्रीकी संघ के बारे में क्या क्या याद रखना है जो कि इसमें शामिल हुआ है, तो आपको याद रखना है इसमें कितने सदस्य देश हैं, पचपन है। मुख्यालय कहाँ पर है? आदिस अबाबा में है। स्थापना कब की गई थी? तो दो हज़ार दो में की गई थी। तो ये तीन पॉइंट तो खासकर आप याद रखेंगे अफ्रीकी संघ के बारे में। देखिए जब भारत ने अध्यक्षता की है ना, तो संभावना ज़्यादा है यहाँ से क्वेश्चन बनने की। तो आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। इस क्लास की जो पी डी एफ है ना, वो आपको टेलीग्राम चैनल पर बाद में मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर एग्ज़ाम ऑर्बिट क्लासेस से लोगो आपको दिखाई देगा, तो जिसने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि करंट से संबंधित जो भी अपडेट होता है ना, वो भी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देती हूँ। और साथ ही में अगर बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ होती है तो उसे किस प्रकार से आगामी परीक्षा में क्वेश्चन बन सकता है ये भी आपको बता दिया जाता है। इसी के साथ आपको बता दें कि देखिए जनवरी दो हज़ार तेईस से लेकर अगस्त दो हज़ार तेईस तक का करंट अफेयर, मार्च दो हज़ार तेईस से लेकर अगस्त दो हज़ार तेईस तक का करंट अफेयर ये रिवीजन हो चुका है। तो एक बार जिसने भी क्लास को नहीं देखा है देख लीजिएगा, क्योंकि आगामी परीक्षा के लिए ये दोनों ही क्लास काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसी के साथ अगर आपका अगस्त महीने का करंट अफेयर छूट गया था तो आप मंथली करंट अफेयर में भी उसे कवर कर सकते हैं। और मंथली करंट अफेयर अगस्त का हो चुका है, जिसका जिसकी जो वीडियो है ना वो भी आपको चैनल पर ईजिली मिल जाएगी। तो आज का ये सेशन अगर अच्छा लगा हो तो एक बार ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं बिल्कुल कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इस क्लास में आप सभी को दी जाती है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।